जब हम ये ग्राउंड वर्क कर रहे थे ना तो हमें कुछ कुछ ऐसे लोग भी मिले जो शायद कोई कोई रिक्शे वाला बंदा है, उसको कुछ सेल कर रखा है, उसको एक प्रोग्राम दे रखा है। एक बंदा है जिसने लोन ले रखा है ये चीज़ लेने के लिए, दो तीन महीने की कमाई है, उसके जब ऐसे पैसे जाते हैं ना तो वो ज़िंदगी में और पीछे चला जाता है।
एक तरह से
तो हमने कहा कि ये बहुत गलत हो रहा है। और हमारे देश में ना बहुत छोटे छोटी जगहों से लोग आते हैं जिनके बहुत बड़े बड़े सपने होते हैं और उनको दूर दूर तक कोई अंदाज़ा नहीं होता कि ये लोग किस हद तक गिर सकते हैं।
यूट्यूबर्स ने भी एक नकली ऑरा बनाया हुआ है कि यार मैं इतने लाख रुपए कमाता हूँ, मेरा ये लाइफस्टाइल है, मैं करोड़ों रुपए कमाता हूँ।
नौ महीने बाद पहली बार पैसे आए थे, तो पहला जो पैसे आए थे वो आए थे ढाई हज़ार रुपये।
तो क्या कई बार ऐसा भी होता है आपके आपके साथ या आपकी टीम के लोगों के साथ कि भाई उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के लोग आपको कॉल करके धमका रहे हैं या कुछ उल्टा सीधा बोल रहे हैं, वीडियो डिलीट करने के बारे में बोल रहे हैं?
अमाउंट नहीं बताऊंगा, बट हमें अच्छा खासा पैसा, करोड़ में अमाउंट है, ये पैसा हमें ऑफर होता है वो वीडियोस हटाने के लिए।
वीडियो मैंने देखा तो मुझे समझ में आया कि यार he is a right person, ये बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन सही लोगों को दे रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं legends of nation के इस लाइव सेशन में। और आज मेरे साथ में Aditya Saini सर, और Aditya Saini एक ऐसे माइलस्टोन है उन युवाओं के लिए जो उन लोगों को गाइड करते हैं कि किस तरह से अपनी लाइफ में कोई भी डिसीजन लेते समय किन बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहले Aditya जी, आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है।
Thank you sir, thank you so much.
और मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं युवाओं से मिलता हूं और देखता हूं कि भाई इतने एग्रेसिव तरीके से, इतने पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ इतनी चीज़ों को आप लोगों को बता रहे हैं, इतने मैसेजेस को आप लोगों को शेयर कर रहे हैं। और मुझे कहीं ना कहीं ये फील होता है कि जब मैं आपकी एज में था ना, तो मेरे अंदर भी वही जुनून और जज्बा था कि भाई मुझे लाइफ में कुछ करना है। तो Aditya सर, मैं ये चाहता हूँ कि आप ये बताएं कि आज का युवा जो टेक्निकल एजुकेशन के पीछे भाग रहा है या एकेडमिक क्वालिफिकेशन के पीछे भाग रहा है, और जब वो कंप्लीट कर लेता है तो उसके सामने सबसे बड़ा प्रश्न ये होता है कि अब लाइफ में करूं क्या।
हम्म।
जैसे कुछ स्टूडेंट्स का एग्जाम्पल देता हूँ, मुझे कुछ लॉ के स्टूडेंट मिले, उन्होंने कहा सर पिछले तीन साल में जो हमने लॉ में पढ़ा है, जब हम कोर्ट में वहां गए तो वहाँ सब कुछ लाइफ ही बिल्कुल डिफरेंट है। तो क्या आप सेल्स एंड मार्केटिंग को लेकर समझते हैं जो बच्चे सोचते हैं कि मैंने बीटेक कर लिया, मैंने बीबीए कर लिया, मैंने एमबीए कर लिया, अब तो मैं पूरी दुनिया फतेह कर लूंगा, क्या मैसेज आप उनको देना चाहते हैं?
हम्म। ऐसा ही सेम एक मैसेज मेरा भी था।
जी।
और मेरा एक्चुअली मैंने क्या था कि ये सेम थॉट मेरे अंदर भी था। जब मैंने अपना अंडर ग्रेजुएशन करना शुरू किया था तो मैं भी मार्केटिंग एंड सेल्स सीखने के लिए ही गया था पर्टिकुलरली कॉलेज। बट हुआ ये था कि मैं जो एक्सपेक्टेशंस लेकर गया था ना, वो एक्सपेक्टेशन ये थी कि मैं जाऊंगा, मेरे को मार्केटिंग सीखने को मिलेगी, मेरे को समझ में आएगा कि सेल्स कैसे होती है और सारी चीज़ें। बट वो हुआ नहीं, क्योंकि मेरे को स्टार्टिंग के तीन महीने में ही समझ में आ गया कि एक्चुअली में इंडस्ट्री के अंदर तो काम ऐसे होता ही नहीं है। क्योंकि कॉलेज जाने से पहले एंड इनफैक्ट कॉलेज जाने के टाइम पे ही ना, मैं उस टाइम पे छोटे-छोटे बिजनेसेस के लिए कॉपी राइटिंग करता था।
ओके।
कॉपी राइटिंग मतलब आप उनके लिए सेल्स कॉपी लिख रहे हो, वो भी रिटर्न वर्ड्स में, तो that is a part of marketing. तो मैं वो ऑलरेडी करता था बिजनेसेस के लिए। तो जब मैं तीन महीने के अंदर अंदर अपना कॉलेज कर रहा था, तीन महीने की स्टार्टिंग के तीन महीने में मेरे को समझ में आ गया कि मैं कहा ये इस तरीके से काम नहीं करता है। मतलब जो चीज़ हमें पढ़ाई जा रही है वो चीज़ रियल लाइफ में तो एप्लीकेबल है ही नहीं। रियल लाइफ में तो काम एकदम अलग तरीके से होता है। तो इस चीज़ को टैकल करने के लिए हमने सबसे पहले किया क्या तो मेरे को ये चीज़ समझ में आई कि मैंने कहा there is a gap, और ये बहुत बड़ा गैप है, और ये प्रॉब्लम मेरे साथ बहुत सारे बच्चों को आती है। इनफैक्ट मैं जब ये चीज़ कर रहा था तो मेरे को दिखाई दिया कि मेरे साथ मेरे फ्रेंड्स जो थे, मेरे जो क्लासमेट्स थे, मैंने उनसे भी पूछा तो उन उनको जो चीज़ पढ़ाई जा रही है उनको पता ही नहीं है कि रियल वर्ल्ड में बहुत सारी चीज़ें बहुत अलग तरीके से होती है।
जी।
तो यहाँ पे ये जो गैप है ना, ये गैप इसीलिए है बिकॉज एक आप लगा लो एक फॉल्स एक्सपेक्टेशन सेल कर दी जाती है स्टूडेंट्स को, ये कह के कि आप ये पर्टिकुलर प्रोग्राम कर लोगे या ये कोर्स कर लोगे या अगर आप इस पर्टिकुलर कॉलेज में जाके ये चीज़ सीख लोगे तो आपको काम करना आ जाएगा। रियलिटी ये है कि आपको इंडस्ट्री का काम तभी करना आता है जब आप इंडस्ट्री में काम करते हो, और ये चीज़ें आपको ज़्यादातर लोग बताते नहीं हैं, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो लॉ हो, चाहे वो मार्केटिंग हो, even engineering, be it anything, कोई भी चीज़ है किसी भी इंडस्ट्री के अंदर जब आप काम करते हो तो आपको ग्राउंड रियलिटी हिट करती है कि जो मैंने पढ़ा था ये तो पूरा सिनेरियो ही अलग है, तो सीन ही सीन ही चेंज हो गया है, और ये एक्चुअल चीज़ है।
इंडस्ट्री में काम करते हैं, बिल्कुल ठीक बात। जी। रियल लाइफ में कुछ ऐसा है ही नहीं। ग्रेट।
तो अब क्या होता है कि आपको एज अ स्टूडेंट अगर आप पढ़ रहे हो या आप किसी भी एज में हो, आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जिस टाइम पर आप पढ़ाई कर रहे हो ना, और जो भी चीज़ आपको सिखाई जा रही है, आप ये अपने दिमाग में बना लो कि इसके अलावा मुझे ये भी सीखना है कि इंडस्ट्री में काम कैसे होता है, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट श्योर है कि जो आपको पढ़ाया जा रहा है वैसे इंडस्ट्री में काम नहीं होता है, चीज़ें बहुत अलग है।
जी।
तो अगर उसके साथ कोई इंसान इंडस्ट्री में भी काम कर लेता है या वहाँ से सीख लेता है ना, तो उसके पास दोनों चीज़ें होती हैं, बुकिश नॉलेज भी होती है और इंडस्ट्री एक्सपीरियंस भी होता है। आई थिंक वो चीज़ बहुत ज़्यादा मिसिंग है हमारे।
इसीलिए आजकल बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दी जा रही है इंटर्नशिप ट्रेनिंग करने के लिए।
हाँ, हम्म,
तो इंटर्नशिप ट्रेनिंग करने का मीनिंग बेनिफिट क्या हुआ कि भाई आप प्रैक्टिकल लाइफ में ट्रेनिंग भी कर रहे हैं, प्लस थ्योरेटिकल जो आपको स्टडी कर रहे हैं वो भी आपको मिल ही रहा है।
हाँ,
एक मेरा आपसे प्रश्न है कि जब आपने बीबीए कंप्लीट किया और आपको लगा सेल्स एंड मार्केटिंग में काम करना और रियल लाइफ में आपने देखा जो मैंने पढ़ा है वो एक्चुअल में है ही नहीं, तो आपने ये कैसे डिसाइड किया कि मुझे भाई अब अपनी जर्नी YouTube के माध्यम से शुरू करनी चाहिए?
हाँ।
और आप एक सक्सेसफुल YouTuber हैं, आपके इतने फॉलोअर्स हैं, इतने लोग आपकी वीडियोस को देखते हैं, पसंद करते हैं। साथ साथ ये भी बताएं कि उससे रिलेटेड आइडियाज आप कैसे सोचते हैं और कंटेंट पे रिसर्च करने के लिए क्या टूल्स का इस्तेमाल करते हैं?
ये जब स्टार्ट हुआ था ना तो ये अ, ऐसे नहीं था कि मेरे को YouTube ही करना है, मतलब ये मेरे माइंड में नहीं था। इट वाज जस्ट के अ, जब मैंने अपने साथ ये चीज़ एक्सपीरियंस होते हुए देखी कि यार मुझको ना अ, वो चीज़ नहीं सिखाई जा रही है जो कि एक्चुअली में इंडस्ट्री में रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मैंने ये चीज़ डिसाइड कर ली थी कि मैंने कहा इस चीज़ को कुछ ना कुछ तरीके से तो हम चेंज करेंगे। सो मैं और मेरा फ्रेंड था, हमने एक आइडिया बनाया कि हमने कहा क्यों ना हम अलग अलग स्कूल्स में जाएं और हम स्कूल्स में जाकर वो स्किल्स सिखाएं जो कि स्कूल्स और कॉलेजेस में नहीं सिखाई जाती हैं।
जी।
जैसे इसका एक सिंपल सा एग्जांपल है, कम्युनिकेशन स्किल्स हो गई।
जी।
इनफैक्ट यहाँ तक कि, कि बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि हम स्कूल से कॉलेज में शिफ्ट करेंगे तो कॉलेज में लाइफ सेट हो जाएगी, जबकि एक्चुअल वो चीज़ है नहीं, क्योंकि हम कॉलेज में थे तो हमें पता है कि रियलिटी बहुत अलग है। तो हमने कहा इस चीज़ से रिलेटेड हम ट्रेनिंग प्रोग्राम्स बनाते हैं और हम बच्चों को पढ़ाते हैं, सिखाते हैं ये चीज़ें। तो ये हमने प्लान किया, हमने कुछ काफ़ी सारे स्कूल्स में हम गए, हमने ट्राई आउट किया, लेकिन हर जगह से हमको रिजेक्शन मिल गया।
जी।
दो स्कूल्स ने हमें हाँ कर दी, उन्होंने कहा कि ठीक है आप आइए हम करते हैं। हम अब हम डिज़ाइन करने लग गए कि हम इसको कैसे डिलीवर करेंगे।
ग्रेट।
अब इसमें हुआ क्या कि जैसे ही ये चीज़ होने वाली थी तब कोविड आ गया, तो ये मॉडल तो हमारा फ्लॉ हो गया।
लॉकडाउन हो गया। <clears throat>
अब लॉकडाउन पड़ गया तो अब हम जा नहीं सकते किसी स्कूल में, कैसे करें हम ये चीज़। सो उस टाइम पे मैं, मैं और मेरे फ्रेंड ने डिसाइड किया कि हमने कहा चलो हम इस चीज़ को ड्रॉप करते हैं। अब मैं खाली था उस टाइम पे, तो मैंने कहा मैं और क्या कर सकता हूँ एज एन इंडिविजुअल, मैं क्या कर सकता हूँ। तो मैंने YouTube पे थोड़ा बहुत कुछ वीडियोस बनाए। फिर मैंने कहा कि नहीं यार, इन वीडियोस से ज़्यादा वैल्यू ना एक ऐसी वीडियो में जहाँ पर किसी रियल लाइफ एग्जांपल से कुछ समझाया जा रहा है। तो फिर मैंने कुछ केस स्टडीज़ बनानी शुरू करी और मैंने वो वीडियोस डालनी शुरू करी। तब रिसोर्सेज नहीं थे तो मैंने एक एनिमेटेड वीडियो क्रिएट करना शुरू किया। मेरे पास बस एक लैपटॉप था, कैमरा भी नहीं था। तो मैंने एनिमेटेड वीडियो क्रिएट करना शुरू किया, उस पर सीखा मैंने कि कैसे बनता है और वो बना के मैंने डालना शुरू किया। मीनवाइल मैं अपनी मास्टर्स के लिए भी प्रिपरेशन कर रहा था। तो अब मैं मास्टर्स के लिए प्रिपरेशन कर रहा था और मैं ये चीज़ कर रहा था, तो मैंने वीडियो डाला और धीरे धीरे मेरा मास्टर्स की जो प्रिपरेशन थी उसमें मेरा, क्योंकि एग्जाम पास आ रहा था तो मैंने मेहनत बढ़ा दी। लेकिन मेरे को डेली जब मैं पढ़ता था मेरे को लगता था यार ये बहुत डम चीज़ है जो मैं कर रहा हूँ।
मतलब जो मैं पढ़ रहा हूँ वो एक्चुअल रियल लाइफ में यूज होने वाला है नहीं।
हाँ, मतलब मेरे को ये चीज़ फील हो रही थी और मैं नहीं कहता कि ये सही है या गलत है किसी के लिए, मुझे ऐसा लगता था कि ये मेरे लिए नहीं बना हुआ है, मतलब मैं इस चीज़ के लिए नहीं बना हुआ हूँ। तो फिर मैंने क्या किया, अब मैं ये भी कर रहा था और साथ में मैं अपना थोड़ा थोड़ा वीडियो भी डाल रहा था। तो धीरे धीरे उस वीडियोस पे कुछ अट्रैक्शन आने लगा और लोगों को पसंद आने लगी। लोगों ने कहा कि आप ये चीज़ और डालो। तो मेरे को समझ में आया कि लोगों को ये चीज़ चाहिए, इस चीज़ की डिमांड तो है मार्केट में, लोग सीखना चाहते हैं। There is a very big gap in the education which we can fill. तो मैंने वो वीडियोस क्रिएट करना, फिर मैंने वहाँ पे फोकस बढ़ा दिया और यहाँ पे मैंने फोकस कम कर दिया।
बिल्कुल डार्क वेब की तरह है। लोग इंटरनेट का फ्रंट फेस तो जानते हैं, पर डार्क वेब में पीछे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये नहीं पता है।
और हमने फिर ये हाँ।
हर इंडस्ट्री के कुछ ऐसे लूप होल्स होते हैं जिसके बारे में लोगों को बात इंफॉर्मेशन मिलती नहीं है, वो उजागर हो नहीं पाते हैं।
हाँ।
और आप सच में इतना ग्रेटर, इतना बेस्ट काम कर रहे हैं कि जिसमें आप किसी भी इंडस्ट्री के pro and cons, negative positive, अच्छाई बुराई, क्यों करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए, क्या सावधानी बरतनी चाहिए क्या नहीं बरतनी चाहिए, किस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए, बहुत बेहतर तरीके से कर रहे हैं। मैंने आपका एक वीडियो देखा, वो वीडियो मुझे बड़ा पसंद आया।
हाँ।
वो वीडियो था स्पीकर्स को लेकर, क्योंकि आज जो पब्लिक स्पीकिंग इंडस्ट्री है या बिजनेस कोचिंग इंडस्ट्री है, ट्रेनर्स हैं, कोचेज हैं, ये एक ऐसी लाइफ दिखाते हैं एक यूजर को कि भाई ठीक है आप मेरा ये कोर्स ले लेंगे तो आपको इतना मजा आएगा, आप करोड़पति बन जाएंगे, अरबपति बन जाएंगे, एक इंडस्ट्री खड़ी कर देंगे, या अगर आप मेरी टीम को ज्वाइन कर लेंगे तो क्या होगा कि भाई आपके पास मर्सिडीज होगी, आपके पास बंगलो होगा।
हम्म। हाँ, हाँ, ये बहुत है। हम्म, हम्म। हम्म।
ये बिल्कुल एक सपनों की लाइफ जो दिखाते हैं ना, उससे बहुत सारे युवा भ्रमित होते हैं। और मैं भी ऐसा सोच रहा था कि इस बारे में क्या किया जाए कि भाई लोगों को ये पता चले। देखिए, भारत जैसे देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य पता है क्या है? यहाँ पर 98% कोचेज रियल लाइफ में बिजनेस नहीं कर रहे हैं। अब कोचेज बने कौन है? या तो वो किसी इंडस्ट्री में फेल हो गए तो उन्होंने कहा यार कोचिंग करते हैं ये बढ़िया है, या उन्होंने कभी लाइफ में बिजनेस ही नहीं किया तो उनको लगा यार बुक से कंटेंट ले लो, केस स्टडीज ले लो, यहाँ से उठाओ वहां से उठाओ, गूगल से सर्च करो।
हम्म।
आजकल तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जहाँ से आप कंटेंट सर्च कर सकते हैं।
और वो डिलीवर करना शुरू कर दो और लोगों को बताओ ये लग्जरी लाइफ है, बहुत ऐसी लाइफ है कि अगर आपने ये कोर्स कर लिया ना तो आपकी ज़िंदगी सेट हो जाएगी। ये चीज़ जब मैं आपकी वीडियो मैंने देखा तो मुझे समझ में आया कि यार he is a right person, ये बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन सही लोगों को दे रहे हैं। तो उसके बारे में आपका क्या विचार है? क्या आपके ऊपर मतलब कुछ कमेंट्स भी इस तरह के आए होंगे, बुरे भी, अच्छे भी, न्यूट्रल भी, और कई लोगों ने अप्रिशिएट भी किया होगा कि गजब कंटेंट है, उसके बारे में।
हम्म बहुत आते हैं, बहुत आता है, बहुत आता है। हमने जब वो वीडियो क्रिएट किया था तो वो वीडियो क्रिएट करने से पहले का जो हमारा आ, आप मैं आपको बताता हूँ कि कोई जब भी कोई कंटेंट जाता है ना तो उससे पहले का ना ग्राउंड वर्क होता है। तो वो वीडियो बनाने से पहले का हमारा जो ग्राउंड वर्क था ना वो काफ़ी लंबा रहा है। और उसमें क्या है हमने बहुत सारे लोगों से बात करी पहले तो। हम सबसे पहले तो हमने देखा कि एक्चुअली में मार्केट में चल क्या रहा है। और मैं नाम नहीं लूँगा लेकिन उसमें से एक इंसान ऐसे हैं जिनका प्रोग्राम मैंने भी बाय किया था सीखने के लिए, पर मुझे कुछ सीखने को मिला नहीं। तो एक तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस उसमें आ ही गया कि ये ये तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है।
रियल लाइफ एक्सपीरियंस हो गया कि आपने बाई किया और वो काम नहीं आया।
अब तो हाँ, अब मैं ये जानना, अब मेरे को एक और चीज़ भी देखनी थी कि ये तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, व्हाट अबाउट अदर्स। तो हमने बहुत सारे लोगों से बात करी जिन्होंने वो सेम चीज़ को बाय आउट किया है, वहाँ पे पैसे लगाए हैं, जो भी चीज़ है। और हमने बहुत सारे लोगों के एक्सपीरियंसेस कलेक्ट करे कि क्या उनके साथ रहा है, क्या चीज़ है, सब कुछ। और वहाँ से वो ग्राउंड वर्क करके हमको एक चीज़ समझ में आ गई कि 95, 98%, I would say 99% बोल लो, मुश्किल से 1% भी नहीं होंगे लोग दुखी हैं, कोई खुश नहीं है इनके साथ जुड़ के या इनका जो भी चीज़ ये सेल कर रहे हैं वो परचेज करके। तो we were like कि अब हमने एक रफ एस्टिमेट बनाया, हमने कहा कि अगर एक इंसान को ये लोग इतनी चीज़ का, इतने अमाउंट का कुछ बेच रहे हैं, तो अभी तक अगर इन्होंने इतने लोगों को बेचा होगा तो इतना पैसा तो इन्होंने इकट्ठा कर ही लिया होगा। पर इतने लोगों का जो नुकसान हुआ है उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जब हम ये ग्राउंड वर्क कर रहे थे ना तो हमें कुछ कुछ ऐसे लोग भी मिले जो शायद कोई कोई रिक्शे वाला बंदा है, उसको कुछ सेल कर रखा है, उसको एक प्रोग्राम दे रखा है, एक बंदा है जिसने लोन ले रखा है ये चीज़ लेने के लिए, राइट। तो अब आप समझो ना, कोई बंदा अगर दो लाख तीन लाख रुपए कमा रहा है, उसका अगर दो हज़ार तीन हज़ार का दस हज़ार का भी नुकसान हो जाए ना, वो इतना कुछ नहीं बोलेगा। जिस बंदे के लिए दस हज़ार रुपये एक बहुत बड़ा अमाउंट है, उसके लाइफ के दो तीन महीने की कमाई है, उसके जब ऐसे पैसे जाते हैं ना तो वो ज़िंदगी में और पीछे चला जाता है।
बिल्कुल, उसकी लाइफ के 2-3 महीने की सैलरी है एक तरह से।
तो हमने कहा कि ये बहुत गलत हो रहा है। अब क्या था, अब जो वीडियो हमने क्रिएट किया था उसका बहुत सारे लोगों ने उसको मिसअंडरस्टैंड भी किया। बहुत लोगों को ऐसा लगा कि हम वहाँ पे बोल रहे हैं कि ऑनलाइन कोर्सेज एक ख़राब चीज़ है, जबकि ऐसा नहीं है। मैंने खुद भी ऑनलाइन कोर्सेज से बहुत सारी चीज़ें सीखी है, वीडियो एडिटिंग मैंने वहाँ से सीखी है। इनफैक्ट मैंने काफ़ी हद तक कंटेंट समझने के लिए, राइटिंग के लिए और इन सब चीज़ों के लिए मैंने यूज़ किया है, मैंने सीखा है। मैं आज भी बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज से बहुत सारी चीज़ें सीखता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि वो कोर्सेज ख़राब होते हैं अगर आप ऑनलाइन कुछ सीख रहे हो तो। खराब वो लोग होते हैं जो इन अपने ऑनलाइन प्रोग्राम्स को सेल करते हैं आपको झूठ बोलकर, आपको एक झूठी दुनिया दिखाकर, आपको सपने बेचकर कि आप ये ले लोगे तो आपके साथ ये हो जाएगा।
हम्म।
और वो चीज़ इतनी ज़्यादा, उसको कहते हैं मिस सेलिंग। तो जो वो वीडियो क्रिएट किया गया था वो मिस सेलिंग के अगेंस्ट था, बजाय कि ऑनलाइन कोर्सेज के अगेंस्ट, जहाँ पर हम ये हाईलाइट कर रहे थे कि कैसे आपकी आपकी साइकोलॉजी को ट्रिक करके ये लोग आपको एक ऐसी चीज़ बेच देते हैं जो कि एक्चुअली में कचरा है।
बिल्कुल।
क्योंकि आप एक चीज़ समझने की कोशिश करो, आपको एक सपना दिखाया गया है कि आपको ये मिल जाएगा और आप उस सपने के लिए ये पैसे उनको देते हो या जो भी चीज़ आप बाय आउट करते हो।
जी।
पर अब क्या है कि अगर वो सपना आपको दिखाया जा रहा है तो आपको उसके पीछे की हकीकत कोई नहीं बताता कि आपको उसके लिए मेहनत भी करनी पड़ेगी।
बिल्कुल।
और हमारी ह्यूमन साइकोलॉजी इतनी इंटरेस्टिंग है ना, हम लोग इस तरीके से प्रोग्राम्ड हैं कि we always make convenient decisions, we never make the right decisions.
ji.
अभी अगर आपको भूख लग रही होगी ना तो आप स्विगी कर लोगे, जबकि बाहर किचन है, आप किचन में जाके खाना बना सकते हो, पर आप बनाओगे नहीं। अगर आपके पास सारे रिसोर्सेज भी होंगे ना, आपको भूख लग रही होगी, आप खाना बनाओगे नहीं, बट खाना बना के खाना that is the right decision because that's healthy for your body, वो एक सही डिसीजन है, बट वो नहीं लोगे आप। आप कौन सा डिसीजन लोगे जो कन्वीनियंट है। कन्वीनियंट क्या है? स्विगी से ऑर्डर कर देना, जोमेटो से ऑर्डर कर देना या बाहर से मंगा लेना, राइट।
हाँ, बिल्कुल।
तो यही प्रॉब्लम है। अब एक और बात भी है, जब हम वो बना रहे थे तो हमने एक और चीज़ देखी कि भारत बहुत बड़ा है और हमारे देश में ना बहुत छोटे-छोटी जगहों से लोग आते हैं जिनके बहुत बड़े-बड़े सपने होते हैं और उनको दूर-दूर तक कोई अंदाज़ा नहीं होता कि ये लोग किस हद तक गिर सकते हैं उनसे पैसे लूटने के लिए।
बिल्कुल। सपनों के साथ खिलवाड़ करते हैं उनके साथ।
तो आप समझो ना, कोई बंदा है जिसके घर में अभी-अभी नया-नया इंटरनेट आया है, ऐसे भी लोग हैं। सोचो ना, उसको अगर कोई आकर ये बोले कि तू ये कर ले और तेरे को करोड़ों आ जाएंगे, तो वो तो पागल हो जाएगा, वो तो कैसे भी करके आपके हाथ में पैसे ला के दे देगा। और यही चीज़ हो रही है। तो हमारा जो वो पूरा वीडियो था वो इस चीज़ के अगेंस्ट था कि ताकि लोगों के अंदर ये अवेयरनेस आ पाए कि आपको अगर ऑनलाइन कोई भी चीज़ सीखनी है, ऑनलाइन कोर्सेज करना गलत नहीं है, बट आप कोई भी अगर आपको झूठा वादा दे रहा है, मिस सेल कर रहा है, तो आप वहां पर उस चीज़ को बाय आउट मत करो।
सावधान हो जाइए।
आप सही एक्सपेक्टेशंस लेकर किसी चीज़ को खरीदो। और दूसरा, आपको अगर कुछ कोई चीज़ सीखनी भी है तो आप रियलिस्टिक चीज़ को बाय आउट करो। भाई मैं कहता हूँ, अगर आपको कोई ये सिखा रहा है कि फॉर एन एग्जाम्पल कम्युनिकेट कैसे करते हैं, तो दैट कंप्लीटली मेक सेंस. और जो आपको सिखा रहा है उसकी, और हाँ, और उसमें अगर आपको कोई ये कह रहा है कि आप एक हफ्ते में एक बहुत अच्छे बंदे बन जाओगे, that's not going to happen.
Yes, and you have to do the practice of that. बिल्कुल।
तो अगर आपको झूठ बोलकर बेचा जा रहा है तो भी गलत है, अगर आपको खराब चीज़ बेची जा रही है तो भी गलत है। और मैं तो कहता हूँ ज़्यादातर चीज़ें, मोस्ट ऑफ द थिंग्स आप ऑनलाइन फ्री में सीख सकते हो।
बिल्कुल।
कुछ कुछ चीज़ें हैं जो सीखने के लिए, जो शायद जिसकी डिटेल्स, जिसकी इंट्रिकेसीज आपको ऑनलाइन इतने आराम से नहीं मिलेगी, बस यही डिफरेंस है। तो मेरा उसमें मैसेज यही था।
एक एक मेरा क्वेश्चन ये भी है, आज बहुत सारे युवा साथी पता है क्या सोचते हैं कि यार इंटरनेट मेरे पास है, मोबाइल फ़ोन मेरे पास है, ठीक है कैमरा नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं अगर YouTube वीडियोस बनाता हूँ ना तो कुछ महीने में मेरी वीडियो वायरल हो जाए, लाखों रुपए मैं YouTube से कमाऊँ, क्योंकि ना यूट्यूबर्स ने भी एक नकली ऑरा बनाया हुआ है कि यार मैं इतने लाख रुपए कमाता हूँ, मेरा ये लाइफस्टाइल है, मैं करोड़ों रुपए कमाता हूँ।
हम्म। हम्म। हाँ।
उस वजह से ना जो बहुत सारे मेहनती लोग हैं वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। उनको लगता है यार हम इतनी मेहनत करते हैं, वीडियोस बनाते हैं, व्यूज़ नहीं आते हैं, चलते नहीं हैं। तो आप अपनी YouTube जर्नी की लाइफ के बारे में थोड़ा सा बताएं ताकि लोगों को पता चले कि यस आपने कितना स्ट्रगल किया है, कितने वीडियोस बनाए हैं, कितने कंटेंट पे आप काम करते हैं, कितने घंटे आप रिसर्च करते हैं, तब जाके आप लाइफ में एक एज अ YouTuber आप सक्सेस हासिल कर पा रहे हैं और तब जाके बड़े बड़े ब्रांड्स, बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स एंड कंपनीज आपको ब्रांड अवेयरनेस के लिए या प्रमोशन के लिए आपको पे कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जिस किसी को भी ऐसा लगता है ना कि यहाँ पे बहुत क्विक मनी होता है या ऐसा कुछ होता है, तो उनको मैं एक रियलिटी बताता हूँ। आप अगर खोल के देखोगे तो चैनल टेक्निकली करीब करीब दो साल पहले हमने उस पर काम करना शुरू किया था, तीन साल पहले बनाया था और दो साल पहले हमने कंटेंट डालना शुरू किए बाय डिफ़ॉल्ट। टेक्निकली अगर आप देखोगे जो पहला वीडियो आपको दिखेगा वो दो साल के आसपास पहले का डला हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आठ साढ़े आठ करीब करीब नौ महीने तक हमें कोई पैसे नहीं आए थे। तो नौ महीने तक तो मैंने फ्री में काम किया, पहली बात तो ये है। तो हमें जो पहली बार पैसे आए थे वो आए थे नौ महीने के बाद। तो अगर आपको लगता है कि यहाँ पे जल्दी कुछ हो जाएगा तो जल्दी कुछ नहीं होता ये तो। और अब मैं बताता हूँ, नौ महीने बाद पहली बार पैसे आए थे, तो पहला जो पैसे आए थे वो आए थे ढाई हज़ार रुपये। अब आप ये चीज़ लगा के सोचो कि अगर आप कोई चीज़ करते हो नौ महीने तक और उसके बाद जाके आपको दो ढाई हज़ार रुपये आते हैं, तो क्या आप में इतना पेशेंस है कि आप उस चीज़ को और आगे कंटिन्यू कर पाओ? पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि डे वन से जब मैंने ये चीज़ शुरू करी थी तो मेरे दिमाग में एक ही चीज़ सेट थी कि मैंने कहा जैसे जैसे अगर मान लो मेरे को यहाँ से इनकम होनी शुरू होती है तो मैं आज भी अगर आप देखोगे तो मैं जो भी हम अर्न करते हैं उसमें से काफ़ी सारा अमाउंट ऑब्वियसली हमारी प्रोडक्शन में जाता है, री इन्वेस्ट हो जाता है बिजनेस के अंदर, ताकि और ज़्यादा आप लोगों को फ्री में कंटेंट हम लोग दे पाएँ।
री इन्वेस्ट हो जाता है, री इन्वेस्ट हो जाता है।
क्योंकि आपसे तो टेक्निकली कोई पैसा चार्ज नहीं किया जाता, आपको जो भी मिलता है वो फ्री में ही मिलता है, बस आप अपना टाइम देते हो। तो वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर काफ़ी सारा पैसा वहाँ पर इन्वेस्ट हो जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप कंपेयर करके देखोगे आज से एक साल पहले का भी अगर आप उठा के देखोगे तो एक साल पहले जो हम आपके लिए क्रिएट करके लाते थे और आज जो हम आपके लिए बनाते हैं उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
बिल्कुल।
ज़्यादा रिसर्च लगता है, ज़्यादा मेहनत लगती है, ज़्यादा एडिट क्वालिटी है, प्रोडक्शन बड़ा है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जाहिर सी बात है कि उसमें पैसा भी ज़्यादा इन्वेस्ट होता है। पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर आपको कोई भी ये बोल रहा है किसी भी फील्ड में, it's not about YouTube, किसी भी फील्ड में अगर आपको कोई ये बोल रहा है कि आप यहाँ पर आ जाओ और आपको बहुत जल्दी यहाँ पे सक्सेस मिल जाएगी, तो ऐसा आपके साथ कहीं पर भी नहीं होने वाला। आज आप किसी का भी चैनल उठाकर देखो YouTube का, जो एक बड़ा चैनल है, आप ध्रुव राठी सर का चैनल उठा के देखो, आप मोहक मंगल का चैनल उठा के देखो, आप यहाँ तक कि कोई भी बड़ा चैनल ले लो, आप अभी ये नियो को ले लो, जो भी बड़े क्रिएटर्स हैं, बड़े क्रिएटर्स आपको जितने भी दिखेंगे उन्होंने टाइम दिया है। इन सबके चैनल चार चार पाँच पाँच छः छः साल पुराने हैं। ये लोग पाँच पाँच छः छः साल से लगातार काम कर रहे हैं, तब जाकर आज इनके पास इतनी बड़ी ऑडियंस है, इतनी बड़ी रीच है और शायद ये लोग पैसा भी अच्छा कमा रहे हैं।
तो पहली बात तो उसमें टाइम लगता है। हर एक चीज़ जो भी आप करते हो, कोई भी फील्ड है, कोई भी बिजनेस है, चाहे आप फोटोग्राफी कर रहे हो, चाहे आप एडिटिंग कर रहे हो, चाहे आप कंटेंट क्रिएट कर रहे हो, आपको हर चीज़ में टाइम लगेगा, कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ टाइम लगेगा। जल्दी पैसा आपको कहीं पर भी नहीं आता। और अगर कोई आपको कह रहा है कि यहाँ पर जल्दी पैसा आता है, आप भी ये चीज़ करनी शुरू कर दो, तो उस काम से पैसा सिर्फ उसको आएगा, आपको कुछ नहीं आने वाला। ये आप मेरे से आज लिखवा लो, क्योंकि जल्दी अगर पैसा कहीं पे आ रहा होता तो सारी दुनिया वही काम कर रही होती, बाकी सब कुछ कोई नहीं कर रहा होता। तो जल्दी किसी भी चीज़ में पैसा नहीं आता, इट टेक्स टाइम. और आज भी हमें काफ़ी टाइम लगता है, आज भी हमें काफ़ी टाइम लगा है यहाँ तक पहुँचने में। एंड आज भी हम जो भी अर्न करते हैं उसमें से भी काफ़ी सारा पैसा री इन्वेस्ट हो जाता है बिजनेस के अंदर। और भी हमारे प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, और भी चीज़ें लेकर आ रहे हैं हम आप लोगों के लिए, तो उसके लिए भी पैसा लगता है, तो वो सारा पैसा हम लोग री इन्वेस्ट करते हैं आप लोगों के लिए।
एक मेरा प्रश्न है कि जब हम किसी भी इंडस्ट्री के बारे में उसका डार्क साइड दिखाते हैं तो कहीं ना कहीं लोगों को एक अवेयरनेस पहुंचती है कि भाई ये इंडस्ट्री ऐसे काम कर रही है, चाहे वो डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री हो, कोचिंग इंडस्ट्री हो, बिजनेस ट्रेनिंग इंडस्ट्री हो, कोई भी इंडस्ट्री हो।
हम्म। हाँ।
तो क्या कई बार ऐसा भी होता है आपके आपके साथ या आपकी टीम के लोगों के साथ कि भाई उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के लोग आपको कॉल करके धमका रहे हैं या कुछ उल्टा सीधा बोल रहे हैं, वीडियो डिलीट करने के बारे में बोल रहे हैं, या कोई भी ऐसी बात आपके ऊपर प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या ये आप कभी फेस करते हैं?
हम्म। चलो मैं आपको इसमें दो इंसिडेंट्स बताता हूँ, उससे आपको मज़ा बहुत आएगा। हमने एक वीडियो बनाया था which was on cold drinks, कि कोल्ड ड्रिंक्स आम इंसान के लिए या आपकी लाइफ में कितनी ज़्यादा हार्मफुल चीज़ है, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा शुगर कंटेंट होता है, हद से ज़्यादा चीनी होती है और बाकी सारे काफ़ी सारे केमिकल्स होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए डेंजरस होते हैं। वो कोल्ड ड्रिंक वाला वीडियो बनाते समय हमारी टीम के एक एडिटर हैं जो उस वीडियो को एडिट कर रहे थे, वो वो कोल्ड ड्रिंक वाला वीडियो बनाते वक्त ही कोल्ड ड्रिंक पी रहे थे, ठीक है। <laughs> तो पहली बात तो ये है। तो हुआ ये था कि मैं मैं जाता हूँ उनके पास, मैं उनसे पूछता हूँ कि क्या अपडेट है, कितना काम हुआ है। तो वो, वो काम कर रहे थे और वहाँ पे कुछ पड़ा हुआ था ग्लास में, मेरे को नहीं पता था उसमें क्या है। तो मैंने पूछा कि आप क्या पी रहे हो, तो उन्होंने कहा कि मैं तो कोल्ड ड्रिंक पी रहा हूँ। <laughs> तो मेरे को बड़ी हंसी आई उस चीज़ पे।
कई बार लोगों पर इस बात का प्रभाव नहीं पड़ता कि क्या बात हम कहना चाह रहे हैं,
तो मैंने उनको बोला, तो मैंने उनको बोला भी, मैंने कहा यार आप कोल्ड ड्रिंक पे वीडियो बना रहे हो, इतनी इन्फॉर्मेशन इसमें है, आपको इसमें इस, इसको देख के आपको पता लग गया है कि ये चीज़ सही नहीं है, आप तभी पी रहे हो।
ये क्या है।
तो वो कहते हैं कि हाँ मुझे पता है कि गलत है, मैं पी रहा हूँ, बट मैं क्या करूँ, <laughs> मेरा मन कर रहा है तो मैं पी रहा हूँ। तो पहली बात तो ये है कि आपको कोई रोक नहीं रहा है कोई भी काम करने से। हमारा वो क्रिएट करने का इंटेंशन सिर्फ इतना होता है कि आप एज अ कस्टमर, आप एज अ कंज्यूमर अवेयर हो। मान लो अगर मैं इस कप के अंदर कुछ भी पी रहा हूँ, फॉर एन एग्जाम्पल इसके अंदर कॉफ़ी है, तो मुझे एज अ कंज्यूमर ये पता होना चाहिए कि ये कॉफ़ी मेरी बॉडी में जाकर आखिर करती क्या है। अब मेरी चॉइस है कि मैं इसको पीऊं या मैं इसको ना पीऊं, लेकिन मुझे पता होना चाहिए। ज्यादातर लोग वो चीज कंज्यूम कर रहे हैं बट उनको पता नहीं है कि उस चीज के अंदर एग्जैक्टली है क्या। ये प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम किसी चीज को कंज्यूम करने से नहीं है। अल्कोहल आज की डेट में खुला बिकता है, बट ज्यादातर लोगों को, हाँ
बिल्कुल। और सिगरेट के पैकेट पर लिखा भी होता है कि सिगरेट पीने से कैंसर होता है, और इतना डेंजरस एक फोटोग्राफ वहां पर प्रिंट है।
एग्जैक्टली, ज्यादातर लोगों के साथ प्रॉब्लम ये, ज्यादातर लोगों को बस इतना पता है कि अल्कोहल पीने से लिवर डैमेज होता है, बट उसको कर वो कंज्यूम करने से बाकी क्या चीजें होती हैं और क्या क्या होता है वो लोगों को पता नहीं है। तो इट्स नॉट कि आप उसको मत करो, इट्स जस्ट कि आपको पता होना चाहिए कि उसमें क्या है।
आंसरिंग द सेकंड क्वेश्चन कि हम जब ऐसी कोई चीज़ क्रिएट करते हैं तो क्या हमें उस इंडस्ट्री के लोगों से धमकियाँ आती है, कॉल्स आते हैं या नहीं आते? आते हैं, बहुत आते हैं। हमारे पास लीगल नोटिस भी आते हैं, हमारे पास कॉल्स भी आते हैं, हमारे पास रिटर्न में भी आती हैं बहुत सारी चीज़ें, मेल्स पे भी आता है कि आप इसको हटा दीजिए, हमसे इतने पैसे ले लीजिए आप तो हटा दीजिए। बहुत लोग इस चीज़ को बिलीव नहीं करते, मैं भी ओपनली इस चीज़ को शो नहीं करता हूँ, बता देता हूँ बट शो नहीं करता हूँ। रीज़न बीइंग प्राइवेसी कंसर्न्स होते हैं उन लोगों के जिन लोगों की तरफ से ये चीज़ें आई हैं। बट बहुत बार ऐसा हुआ है कि हमने कोई वीडियो डाला है जो कि किसी इंडस्ट्री को एक्सपोज करता हो या बताता हो कि इस इंडस्ट्री में ये चीज़ ख़राब है, और उन्हें भी पता है कि ये चीज़ अगर लोगों तक पहुंचती है तो उनका नुकसान तो होगा, लेकिन लोगों का फ़ायदा होता है उसमें, आप लोगों का फ़ायदा होता है। तो वहाँ से भी हमें बहुत बार बहुत पैसा ऑफर हुआ है, करोड़ों रुपए ऑफर हुए हैं, अमाउंट नहीं बताऊंगा, बट हमें अच्छा खासा पैसा, करोड़ में अमाउंट है, ये पैसा हमें ऑफर होता है वो वीडियोस हटाने के लिए, बट हम नहीं हटाते। आज भी अगर आप चैनल पे जाकर देखो आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे। तो हमें पैसा ऑफर होता है बट हम वो पैसा रिजेक्ट कर देते हैं और हम उस साइड पर नहीं जाते। इनफैक्ट हमारे पास लीगल नोटिस आते हैं, हम वो लीगल बैटल भी करते हैं ताकि आप लोगों तक जो चीज़ सही है वो पहुंच पाए, राइट।
राइट इंफॉर्मेशन पहुंचती रहे।
तो ये हमने किया है अभी तक।
एक मेरा प्रश्न है, आज बहुत सारे युवा ना 20 साल की उम्र में, 18 साल, 19 साल, 20 साल की उम्र में ना करोड़पति अरबपति बनना चाहते हैं और उसके लिए वो हमेशा शॉर्टकट ढूंढ रहे होते हैं।
हाँ। हम्म।
तो क्या मैसेज आप ऐसे युवाओं को देना चाहेंगे जिनको ऐसा लगता है कि 20 साल की उम्र में अगर मैं करोड़पति नहीं बना, अरबपति नहीं बना, तो पता नहीं मेरी जिंदगी का क्या होगा।
हाँ।
ठीक है, जब मैं युवा था, मतलब आज भी मैं युवा हूँ, <laughs> आई मीन टू से कि जब मैं 18, 19, 20 साल का था तो मुझे भी ऐसा लगता था कि अरबों रुपया अभी इकट्ठा हो जाएगा, लेकिन over the period of time समझ में आता है कि यार इट टेक्स टाइम.
हाँ।
लाइफ में हर एक चीज़ का एक समय निश्चित है, उस निश्चित समय के हिसाब से, मेहनत के हिसाब से, ट्रैक के हिसाब से, लोगों के साथ के हिसाब से आप निरंतर आगे बढ़ते जाएंगे। पर ऐसा नहीं होगा कि 20 साल की उम्र में आपने आज शुरू किया और अगले एक साल के अंदर आप अरबपति खरबपति बन जाएंगे। तो क्या मैसेज आप देना चाहते हैं युवाओं को?
यहाँ पे ना ये जो चीज़ आपने पूछी है ये बहुत ही मज़ेदार चीज़ है और इसको मैं एक अपने ही एग्जांपल से बताता हूँ कि मेरी लाइफ में भी एक ऐसा इंसिडेंट रहा है। तो होता ये है ना, मेरा एक फ्रेंड है, वो मेरे पास आया और वो मेरे को बोलता है कि उसको एक पर्टिकुलर चीज़ के अंदर काम करना है। तो मैंने उससे सबसे पहला सवाल यही पूछा था कि आपको इस फील्ड में क्यों जाना है? तो उन्होंने बोला कि इस फील्ड में पैसा बहुत ज़्यादा है। तो मैंने बोला कि वो तो आपको बहुत सारी फील्ड्स में मिल जाएगा। आप सिंगिंग करोगे, क्या सिंगिंग में पैसा नहीं है? बिल्कुल है। आप डांसिंग करोगे, क्या डांसिंग में पैसा नहीं कमा रहे लोग? बिल्कुल कमा रहे हैं। यहाँ तक कि मेरी एक फ्रेंड है जिनके फादर बहुत बड़े स्क्रैप डीलर है, यानी कि कबाड़ी हैं, करोड़पति हैं, करोड़पति हैं वो, तो वहाँ पे भी पैसा है, कबाड़ में भी पैसा है, ठीक है।
कबाड़ी है, कबाड़ में बहुत पैसा कमा रहे हैं।
तो पैसा तो हर जगह पे है। अब यहाँ पर बात ये कि मैंने उससे एक ही चीज़ पूछी कि मैंने कहा तेरे को जो पैसे कमाने हैं वो कितने टाइम में कमाने हैं? कहता है दो साल में। मैंने बोला दो साल में देखो किसी इंडस्ट्री में पैसा नहीं आएगा, इट टेक्स टाइम.
समय लगता है। अगर तेरे को अच्छा पैसा कमाना है, लंबे टाइम तक पैसा कमाना है, हर जगह पर समय लगता है।
हमारे मारवाड़ी में तो थाउजेंड डेज पॉलिसी बोलते हैं, minimum three year to establish your business, then you can go further.
exactly. ज़्यादातर लोगों के अभी पता है क्या ये जो चीज़ है ना कि 18 की उम्र में, 20 की उम्र में, 22 की उम्र में हमको मिलियनेयर बनना है, हमको बहुत पैसा कमाना है, ये सोशल मीडिया की वजह से है। क्योंकि सोशल मीडिया पे आपको कोई इंसान दिखता है जो बताता है कि मैंने 18 साल की उम्र में, 20 साल की उम्र में मैं करोड़पति बन गया, ये भी बन गया, जो भी है, और वो देखकर आपको लगता है कि यार ये कर रहा है, मैं नहीं कर रहा, मतलब मैं कुछ लूज कर रहा हूँ, I am behind in life, ठीक है, लोगों को ये चीज़ लगता है।
लोग डिप्रेशन में भी आ जाते हैं इसकी वजह से।
अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, प्रॉब्लम यहाँ पर दो है। पहली बात तो ये है कि आप उसके आज को अपने आज से कंपेयर कर रहे हो, जो कि बहुत खराब चीज़ है।
बिल्कुल।
क्या आपको पता है कि उसने पिछले पाँच साल में कितनी मेहनत करी है? आपको उस चीज़ का कोई आइडिया नहीं है। और आप अपने पिछले पाँच साल उठाकर देखो, आपका पास्ट और उसके पास्ट में कितना फर्क है। तो कंपैरिजन करना सही बात नहीं है। हो सकता है कि वो 16 साल की उम्र से काम कर रहा हो और वो 21 साल की उम्र में पैसे कमा रहा हो अच्छे,
या हो सकता है उसका फाइनेंशियल बैकग्राउंड पहले से बहुत स्ट्रांग रहा हो, आज जो मर्सिडीज या बीएमडब्ल्यू ऑडी वो दिखा रहा है वो उसके फादर के टाइम की ली हुई हो।
आपको कुछ नहीं पता, कुछ भी हो सकता है ना। तो आपको उसकी जर्नी के बारे में तो कुछ पता नहीं है, तो पहली बात तो कंपेयर मत करो कि आपने सोशल मीडिया पे किसी को देखा कि वो बहुत सही लाइफ जी रहा है और आप अपने बारे में खराब फील कर रहे हो।
जी।
क्योंकि जब भी आप अपनी लाइफ को किसी की भी जिंदगी से कंपेयर करोगे आपको सिर्फ खराब फील होगा। मैं आपको अपने एग्जाम्पल से बताता हूँ, मेरे ऐसे ऐसे भी सर्कल में लोग हैं who are thirty five, thirty eight and they are multi million dollar people, मतलब हंड्रेड्स ऑफ करोड़ का रेवेन्यू है, अच्छा खासा पैसा है, कोई दिक्कत नहीं है लाइफ में, बहुत सही है सब कुछ। अब मैं उनको देखकर अगर अपनी लाइफ को उनसे कंपेयर करूंगा तो मेरे को अपनी ज़िंदगी के बारे में ख़राब ही लगेगा, और ये सबके साथ होता है, तो आपके साथ भी होगा, आप भी कोई अलग नहीं हो। तो पहली बात तो कंपैरिजन नहीं करना चाहिए। जहाँ पर दूसरी बात यह आ जाती है, लोगों को एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि अगर आप खुद को ये कह रहे हो कि मेरे को 18 साल की उम्र में, 20 साल की उम्र में, 25 साल की उम्र में मिलियनेयर बनना है, आप खुद से एक सवाल पूछो कि आपको क्यों बनना है। आपको 22 साल, 25 साल की उम्र में मिलियनेयर बनना है, आपको क्यों बनना है? 30 पे बनो, 35 पे बनो, आराम से बनो, जल्दी क्या है आपको? मैं कहता हूं आप अगर 30 की जगह 25 पे बन भी जाओगे तो आपकी जिंदगी में क्या ऐसा एक बहुत ज्यादा बड़ा ड्रास्टिक चेंज आ जाएगा? 90%, 90 क्या 95%, 90 टू 95% लोगों की जिंदगी में कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आने वाला। बाकी 4-5% के मैं ले सकता हूँ, कोई एक्सेप्शंस होंगे, बट ज़्यादातर लोगों की लाइफ में कोई चेंज नहीं आएगा अगर वो अपने 30 साल की उम्र में करने वाली चीज़ें 25 पे अचीव कर लेते हैं तो। बट बात ये उसको 25 पे अचीव करने के लिए आपको सेक्रीफाइस क्या करना पड़ेगा, आप उसके लिए छोड़ोगे क्या क्या, आपको उसके लिए कितनी ऐसी चीज़ें करनी पड़ेंगी जहां पर आप बहुत ज़्यादा रिस्क उठा रहे हो, आप हो सकता है अपनी लाइफ भी रिस्क पे लगा दो। तो वो एक बात हो जाती है कि आप किसी भी चीज़ में जल्दबाजी मचाकर बहुत सारी चीज़ें एट स्टेक लगा देते हो, जो कि एक सही चीज़ नहीं है।
और जल्दी किस बात की आपको? जल्दी अगर अचीव कर भी लोगे तो ज़िंदगी में कुछ बहुत ज़्यादा तो बदलेगा नहीं।
जी।
मान लो आपने तीस साल की, अपने तीस साल की उम्र में कुछ अचीव करना था, आपने वो तेईस साल की उम्र में कर लिया, अब आपके पास सात साल और पड़े हुए हैं, अब तो आप और परेशान हो जाओगे कि अभी तो सात साल और है, मैं और क्या करूँ।
ठीक बात है।
बट ये नहीं है, मैं यहाँ पर इसको डीमोटिवेट करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं मैं बस एक चीज़ कह रहा हूँ कि किसी को भी देखकर कंपेयर नहीं करना है, मेहनत जानो आप।
उसके पीछे की उसके पीछे की मेहनत जानो, उसने क्या एफर्ट किए हैं, कितना सैक्रिफाइस किया है।
हाँ, किसी ने भी अगर कुछ जल्दी अचीव किया है ना तो आप उसके रिजल्ट्स मत देखो, आप उसका एफर्ट देखो। पहली बात तो ये है। दूसरी बात है कि आप क्यों कंपेयर कर रहे हो, हर एक की जर्नी अलग होती है, हर एक का लर्निंग का अलग होता है।
बिल्कुल।
आई मैं आज ऐसे ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जो कि सत्ताईस अट्ठाईस साल की उम्र में ड्रग्स की लत में थे, आज they are forty five and they are millionaires, multi millionaires.
हम्म।
तो आप सोचो ना, अगर वो सत्ताईस साल की उम्र में अपनी ज़िंदगी को बाकी लोगों की ज़िंदगी से कंपेयर करते कि यार हम तो, हमारी तो ज़िंदगी बर्बाद हो रखी है और यहाँ पर बाकी लोग हैं, ये तो जॉब कर रहे हैं, इनकी तो शादियाँ होने वाली हैं, तो वहाँ पर तो वो इंसान टूट जाता ना, वो तो कुछ बड़ा कर ही नहीं पाता ज़िंदगी में। तो कंपेयर करने का कोई पॉइंट नहीं है। अब वहाँ पे अगर आप खुद को कंपेयर करोगे, आप बोलोगे यार ये तो कुछ भी नहीं कर रहा है सत्ताईस साल की उम्र में, बट आज देखो ना, they are in they are in their late forties and they are multi millionaires.
बिल्कुल।
तो बात ये हर एक का लर्निंग का होता है। आप अपनी जर्नी को किसी की जर्नी से कंपेयर मत करो, सिर्फ खराब लगेगा। और यही यही मैसेज मैं सबको देता हूँ जो भी मेरे से मिलता है कि आप कभी भी अपनी जर्नी को किसी की भी जर्नी से कंपेयर मत करो। आपकी ज़िंदगी अलग है, आपके हालात अलग हैं। हो सकता है कि आप माइनस से शुरू कर रहे हो, जीरो से शुरू कर रहे हो और सामने वाले बंदे के पास पहले से रिसोर्सेज हों, आपको उस चीज़ का कोई अंदाज़ा नहीं है। तो अब मैं आपको एक एग्जांपल से बताता हूँ। मैंने जब शुरू किया था, मेरे पास सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन था जिसके अंदर कैमरा भी ढंग से नहीं चलता था, मैं ऑडियो रिकॉर्ड करता था सिर्फ उसमें। अब हो सकता है अब मैं अपने आप की जर्नी किसी ऐसे बंदे से कंपेयर करूं जो कि डे वन से कैमरा पे शूट कर रहा है, तो गलत होगा ना। मेरी जर्नी अलग है, उनकी जर्नी अलग है। सिमिलरली आपको पता नहीं है सामने वाले की क्या जर्नी रही है, तो आप कंपेयर कभी मत करो।
बिल्कुल।
और आपको जितना टाइम जो चीज़ करने में लग रहा है आप उतना टाइम करो, जल्दबाजी करके कहीं कुछ नहीं होने वाला है। किस चीज़ की जल्दी है, मैं तो बस इतना ही पूछता हूँ।
बहुत शानदार आपने मैसेज युवाओं के लिए दिया है और हर उस व्यक्ति के लिए दिया है जो लाइफ में कुछ करना चाहता है। मैं तो आप सभी को यह कहता हूं कि अगर आप लाइफ में किसी भी सेक्टर में जाना चाहते हैं, किसी इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं, लाइफ में कुछ करना चाहते हैं ना, तो Aditya Saini जी की वीडियोस को आप जरूर देखें। वहां आपको डार्क साइड ऑफ एवरीथिंग आपको मिलेगा। जिस भी इंडस्ट्री के बारे में आप सोचेंगे आपको पता चलेगा कि वास्तविकता में उस इंडस्ट्री का बैकअप क्या है, उसका बैकग्राउंड क्या है और क्या ऐसी सावधानियां हैं जो आपको बरतनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari और मेरे साथ में हैं सैनी साहब।
Thank you so much sir.
आपके सुनहरे भविष्य की हम दोनों मिलकर कामना करते हैं। जय हिंद, जय भारत।